जी अस्सलाम वालेकुम everyone, this is me Mahzaib Khalid. I hope you are fine and doing well. आज की इस वीडियो में uh, हम scholarships के हवाले से डिस्कस करेंगे। चाइना uh, की यूनिवर्सिटी Chongqing University जो है वो CSC scholarship भी ऑफ़र करती है, लेकिन इसके साथ साथ दो और scholarships भी ऑफ़र करती है, जिसमें प्रेसिडेंशियल scholarship और मेयर म्यूनसिपल गवर्नमेंट scholarship जो है वो uh, ये यूनिवर्सिटी ऑफ़र करती है। तो इस वीडियो में हम प्रेसिडेंशियल scholarship के हवाले से बात करेंगे और जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम मेयर scholarship जो है इनकी गवर्नमेंट की वो उस scholarship के हवाले से बात करेंगे और सारी चीज़ें इसमें देखेंगे, स्टाइपेंड, डेडलाइन और जितनी भी चीज़ें हैं, तो I hope आपको जो है वो सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। इस यूनिवर्सिटी का जो मेन पेज है इसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से क्लिक करके इस पेज पे डायरेक्ट हो सकते हैं। आपने डायरेक्टली यहाँ पे आके इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के टैब पे आपने नेविगेट करना है और यहाँ पे आपने फ़ी एंड scholarships पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप इनके scholarship के पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस यूनिवर्सिटी में जो है वो CSC scholarship, municipal government mayor scholarship और प्रेसिडेंट की जो scholarship है वो ऑफ़र की जाती है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे प्रेसिडेंट scholarship के हवाले से, तो आपने यहाँ पे प्रेसिडेंट scholarship पे क्लिक करना है। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो scholarship है ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए ही है और इसमें जो सपोर्टिंग कैटेगरी है वो अंडर ग्रेजुएट, मास्टर और पीएचडी के स्टूडेंट्स जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं जी scholarship स्टैंडर्ड के हवाले से। For under grad master students, तो उसमें uh, जो मास्टर्स डिग्री के लिए है वो फ़र्स्ट क्लास जो है वो टेन थाउजेंड पर ईयर है और जो सेकंड क्लास है वो एट थाउजेंड जो है वो पर ईयर ये ऑफ़र करते हैं। Scholarship could offset a part of the tuition fee. PhD students की अगर हम बात करें तो उसमें uh, जो ट्यूशन फ़ी है वो वेव्ड है, मींस के कोई ट्यूशन फ़ी नहीं है और यूनिवर्सिटी की जो डोम है वो भी फ्री है, यानी कि जो हॉस्टल होता है, और उसके बाद वो मंथली स्टाइपेंड भी जो है वो ऑफ़र करते हैं स्टूडेंट को। It support students for no more than four academic years. ये जो scholarship है ये ओनली फॉर फोर इयर्स है, यानी कि अगर पीएचडी का कोई स्टूडेंट अप्लाई करता है तो उसका जो एकेडमिक ड्यूरेशन होती है वो फोर इयर्स होती है, तो तो ये scholarship भी जो है वो फोर इयर्स का ही उसको मिलेगा। उसके बाद एनुअल रिव्यूज़ होते हैं जो यूनिवर्सिटी जो उसको देखती है प्रोग्रेस को, तो उसकी बेस पे फर्दर scholarship को कंटिन्यू किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये डिफरेंस है मास्टर के स्टूडेंट्स, बैचलर और पीएचडी। पीएचडी का जो बेनिफिट है वो ज़्यादा है as compare to master degree के लिए। तो यहाँ पे टेन थाउजेंड दिया जाता है एनुअली और यहाँ पे एट थाउजेंड दिया जाता है ईयरली। तो I think so students जो पीएचडी के हैं उनको मैं ज़्यादा इनकरेज करूँगा कि वो इस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करें और ताकि उनको जो बेनिफिट है, और ये जो बेनिफिट है भी बिल्कुल CSC scholarship जैसा ही है, क्योंकि उसमें भी पीएचडी के स्टूडेंट्स के लिए थर्टी फाइव हंड्रेड पर मंथ जो है वो स्टाइपेंड दिया जाता है। अब इसकी डेडलाइन देख लेते हैं जी। डेडलाइन इसकी अभी काफ़ी सारा टाइम है, जो कि नवंबर फर्स्ट से इसकी स्टार्ट हुई है और ये थर्टी अप्रैल तक जो है वो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक आपको मैं बात बताता चलूँ कि अगर आपने सीएससी में भी अप्लाई किया है और और भी scholarships में आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप इस यूनिवर्सिटी में जो है यूनिवर्सिटी की प्रेसिडेंट scholarship पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह आप मल्टीपल scholarships पे अप्लाई करके अपना जो चांस है वो आप सिक्योर कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है ये आप पढ़ लीजिएगा। इसमें ये है कि एप्लीकेंट जो है वो चाइना का नहीं होना चाहिए और गुड हेल्थ में होना चाहिए। एज वगैरह बताई गई है कि जी ग्रेजुएट के लिए जो यानी कि पीएचडी और मास्टर के लिए ये 45 एज जो है वो बताई गई है। और उसके बाद उसके बाद एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो ये आप लोग इसको थॉरली पढ़ लीजिएगा। और इसमें यही बताया गया है कि जी एज के हवाले से और जो एप्लीकेंट है वो चाइना का नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसीजर की बात करते हैं तो सबसे पहले आपने जी स्टेप वन पे आना है। स्टेप वन पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो ये जो फॉर्म है इनका डाउनलोड होगा। तो ये फॉर्म ऑलरेडी मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी application form for Chongqing University President Scholarship. तो सिंपली आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पे अपनी पिक्चर अटैच करनी है, passport name, family name, passport number. तो ये काफ़ी इजी है, आप इसको ईज़िली फिल कर सकते हैं। एजुकेशनल बैकग्राउंड आपने बता देना है सारा यहाँ पे, और एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड अगर आपका अवेलेबल है तो आप वो लिख लें। लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी आपने बता देनी है चाइनीज़ की, और अगर आपके पास है एच एस के सर्टिफिकेट तो आपने वो भी इसमें बता देना है। उसके बाद लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन मींस के आपने यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करना है। I can be taught in जिसमें आपने ये बता देना है येस नो। उसके बाद स्टडी लेवल, ये सारी चीज़ें आपने बता देनी कि आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं या बैचलर्स के लिए। सब्जेक्ट आपने बता देना है, ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं ये आपने बता देनी है। देन उसके बाद आपने जो डॉक्यूमेंट्स आपके रिक्वायर्ड होंगे और जो आपने अटैच करने हैं वो ये सारी चीज़ें इन्होंने स्पेसिफाई कर दी हैं। यहाँ पे आपने सिग्नेचर करना है, डेट वगैरह आपने लिखनी है और आपने ये फॉर्म फिल कर लेना है। अब इसका आगे जाके हम देखेंगे कि आपने ये फॉर्म सबमिट क्या करना है। तो ये आ, ये आपको इसका भी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी आप इनकी वेबसाइट पे आके ये लिंक ओपन करके आप फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। Complete the online application procedure at International Student Service System. आपने इस लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो इनका uh, जो मेन पेज है जहाँ पे अपना अकाउंट रजिस्टर करेंगे और उसके बाद आप अपनी एप्लीकेशन को जो है वो फिल कर सकते हैं। Please choose your program Chinese school scholarship and upload the required documents including the completed application form for President scholarship. आप इसको uh, जो है आपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और ये यहाँ पे इन्होंने गाइडलाइन भी इन्होंने शेयर की हुई है, इसको भी हम देख लेंगे। अभी बाकी जो भी इसकी रिमेनिंग चीज़ें वो हम देख लेते हैं। We will contact you by email after we receive your application documents. सारी चीज़ें जो यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट है वो आप लोगों के साथ कम्युनिकेट करती है वाया ईमेल। उसके बाद आपने अपनी सारी चीज़ें जो हैं वो आपने करेक्टली आपने इनको प्रोवाइड करनी है। डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसमें प्रेसिडेंट scholarship का फॉर्म, आपकी हाईएस्ट डिग्री जो है वो आपने इनको इनके साथ शेयर करनी है। उसके बाद आप इसको होप सर्टिफिकेट या प्रोविजनल सर्टिफिकेट पे भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल एकेडमिक ट्रांसक्रिप्ट्स आपके पास होनी चाहिए नोटराइज्ड। उसके बाद रिसर्च प्रपोजल, आपकी एक सीवी होनी चाहिए, स्टडी प्लान, रिकमेंडेशन लेटर्स होने चाहिए आपके पास, तो पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए, पासपोर्ट साइज़ आपकी एक पिक्चर होनी चाहिए, आपका रिकॉर्ड ऑफ स्टडी और एम्प्लॉयमेंट इन चाइना अगर आपके पास है तो, फिज़िकल एग्जामिनेशन फॉर्म ये तो आपको पहले पता होगा। उसके बाद अगर आपको पता नहीं है तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और ये ऑलमोस्ट सेम ही होता है, इसमें हर यूनिवर्सिटी का जो है एक ही फॉर्म होता है और वो यहाँ पे आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, लैंग्वेज प्रोफिशेंसी का प्रूफ, यानी कि आपने यहाँ पे इंग्लिश प्रोफिशेंसी सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। उसके बाद अदर डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं, अचीवमेंट्स एकेडमिक, तो वो आपने यहाँ पे ऐड कर देना है। यहाँ पे ये चीज़ बड़ी क्लियरली मेंशन की गई है, जो कि आप शायद इसमें कंफ्यूज हों कि आपको जो है वो सुपरवाइज़र से कांटेक्ट करके आपको एक्सेप्टेंसेस लेनी होगी, तो आपने कोई भी Acceptance Letter यहाँ पे नहीं लेना। आप जो है वो सिंपली अप्लाई करेंगे, बाकी जो है वो बाद में जब आप सिलेक्ट होंगे तो आपको सुपरवाइज़र जो है वो असाइन कर दिया जाएगा। उसके बाद अदर्स में जो है वो ये कुछ यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी गई हैं। यहाँ पे ये इनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं, यहाँ पे इनके लिंक्स दिए गए हैं, आप क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन गाइड देख लेते हैं कि जी आपने इस scholarship के लिए अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। तो सिंपली आपने इस लिंक पे आना है, लिंक पे आएंगे तो आपने यहाँ पे सबसे पहले अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाने के बाद यहाँ से आपको जो है वो कंफर्मेशन ईमेल होगी। कंफर्मेशन के बाद आप ने सिंपली इसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपने जो है वो choose your program, click on online application after login successfully, choose the scholarship self sponsored program you prefer to study. तो आपने इसमें से इसको सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपने अपना जो भी आपकी डिग्री प्रोग्राम है, यानी कि आप मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने वो चूज़ करना है। देन उसके बाद आपने अपना जो भी मेजर है वो यहाँ से सर्च आउट करना है। सर्च करने के बाद आपने यहाँ पे अप्लाई पे उस पर क्लिक करना है अगर वो यहाँ पे आपका अवेलेबल है तो। कंप्लीट द एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन, सबसे पहले आपने अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन सारी ऐड करनी है। देन उसके बाद आपने स्टडी प्लान जो भी आपका है, यानी कि आपने आपकी जो भी लाइक आपने यहाँ पे अपनी सबसे पहले लैंग्वेज के हवाले से इंफॉर्मेशन देनी है। देन आपने यहाँ पे अपना मेजर सेलेक्ट जो आपने किया था वो आपने आगे उसको कंटिन्यू करना है। देन उसके बाद आपने एम्प्लॉयमेंट इंफॉर्मेशन और जो आखिर में होता है स्टेप वो होता है डॉक्यूमेंट को अपलोड करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आप यहाँ पे आपने अपलोड करने हैं। तो ये सारी चीज़ें, उसके बाद लास्ट में जाके आपने कुछ एडिशनल इन्फो देनी होती है। इन्फो आप ऐड करने के बाद आप जो है वो preview your application form and submit it after double check your application information. आपने लास्ट में अपना जो फॉर्म है वो आपने क्लियरली देखना है। उसको देखने के बाद आपने उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपने सिंपली अप्लाई कर देना है। तो इस यूनिवर्सिटी की कोई एप्लीकेशन फ़ी भी नहीं है, क्योंकि ऐसा जो है वो इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको बता रहा था उसमें कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आप जो है वो आपने इस यूनिवर्सिटी की जो है वो एप्लीकेशन फ़ी आपने पे करनी है। तो आई होप आपको जो है वो कोई भी मसला नहीं आएगा। अगर कोई भी क्यूरी हो तो आप पूछ सकते हैं और I will try my best कि मैं आपको रिस्पॉन्स दूँ। Thank you very much for watching this video. Next video में हम डिस्कस करेंगे uh, जो है वो मेयर म्यूनसिपल गवर्नमेंट scholarship के हवाले से, और ताकि आप दोनों scholarship में भी अप्लाई कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।